नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। आज का जो वीडियो का विषय है बहुत ही सुंदर है, बहुत ही ज्ञानवर्धक जानकारी है और इस प्रकार की जानकारी हर व्यक्ति को होना जरूरी है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे आखिर घर के बाहर, आखिर घर के बाहर दरवाजे पर पानी छिड़कने से क्या फायदा मिलता है, क्या इससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और क्या इससे हमारे घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है और क्या इससे हमारे घर से दरिद्रता चली जाती है। तो इन्हीं सब सवालों का जवाब आज के इस वीडियो में मैं आप, आप सभी दर्शकों को देने वाला हूं। इसलिए मैं वीडियो के शुरू में भी बोला हूं कि यह वीडियो ध्यान से देखना। अगर आज की वीडियो मिस कर दिए तो दोस्तों इस प्रकार के आपको ज्ञान भरी जानकारी कोई नहीं बताएंगे। हमेशा जानकारी फायदेमंद ही साबित होती है। अभी नहीं तो यह जानकारी बाद में चल करके आपको काम आएंगे, लेकिन यह जानकारी आपको काम आएंगे। prachin gyan चैनल का मकसद है जनहित एवं जन कल्याण करना और मैं आप लोगों को गुण भरे रहस्य जानकारी, अच्छे अच्छे जानकारी सिखाता हूं ताकि आप सभी दर्शकों का अध्यात्म उन्नति हो, अध्यात्म कल्याण हो। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, जानकारी बताने से पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अगर आपके मन में कोई सवाल है, अगर आपके मन में कोई प्रश्न है, आप चाहते हैं कि उनके मैं एक वीडियो बना करके बताऊं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, उसके एक वीडियो बना करके जानकारी इन्हीं चैनल पर साझा की जाएगी। दोस्तों धर्म ग्रंथित कथा में बताया है कि सृष्टि में सुबह सुबह माँ लक्ष्मी और उनकी बहन दरिद्रता दोनों भ्रमण करने को निकलती हैं और जिस भी घर में इन चार प्रकार के नियम का पालन होता है उस घर में माँ लक्ष्मी प्रवेश कर जाती हैं और जिस घर में इन नियम का पालन नहीं होता उस घर में उनकी बहन दरिद्रता प्रवेश कर जाती है। तो दोस्तों आइए जानते हैं कि वह चार प्रकार के नियम कौन से हैं जिससे माँ लक्ष्मी को हम प्रसन्न कर सकें और माँ लक्ष्मी हमारे घर में प्रवेश करें। अभी तक आपने कमेंट बॉक्स में जय माता दी नहीं लिखे हैं या फिर जय माँ लक्ष्मी नहीं लिखे हैं तो जय माँ लक्ष्मी जरूर लिख देना। नंबर वन, दोस्तों जिस भी घर में प्रातःकाल दरवाजे पर पानी छिड़का जाता है उस घर में महालक्ष्मी प्रवेश करती हैं। दोस्तों कई लोग तो दो से तीन बाल्टी भी पानी छिड़कते हैं, लेकिन अगर आपसे ज्यादा न हो तो थोड़ा सा ही जल छिड़क दीजिए, इससे महालक्ष्मी आपके घर में प्रवेश कर जाती हैं। और इसी के साथ मैं आप लोगों को यही जानकारी वीडियो के आखिरी में भी बताऊंगा कि घर के बाहर हमें पानी और क्यों छिड़कना चाहिए। नंबर दो, दोस्तों दरवाजे पर सुबह पूजा पाठ करने के बाद, ध्यान से सुनना दोस्तों, दरवाजे पर सुबह पूजा पाठ करने के बाद एक दीपक जरूर प्रज्वलित करना चाहिए। धर्मशास्त्रों के अनुसार जिस घर में ऐसा किया जाता है उस घर में माँ लक्ष्मी प्रवेश कर जाती हैं। दीपक का सीधा संबंध देवी तत्व से होता है और माँ लक्ष्मी देवी तत्व हैं, ये सब आकर्षित करने का काम करते हैं। जिस प्रकार जो चुंबक होता है लोहे को अपनी तरफ खींचने का काम करता है, ठीक इसी प्रकार जो ये दीपक होता है ये देवी तत्व से जुड़े हुए एक प्रकार के तत्व होता है, तो ये माँ लक्ष्मी को अपनी ओर आकर्षित करने का काम करता है।
नंबर तीन, दोस्तों जिस घर में रंगोली बनाई जाती है और स्वास्तिक बनाया जाता है उस घर में महालक्ष्मी प्रवेश करती हैं, माँ लक्ष्मी प्रवेश करती हैं। कहा जाता है कि अगर आप रंगोली बड़ा नहीं बना सकते तो कोई बात नहीं, आप छोटा सी बना लीजिए। अगर आप रंगोली बनाना भी आपको नहीं आ तो नहीं आते तो आप छोटा सा स्वास्तिक ही बना सकते हैं, लेकिन रंगोली जरूर बनाना चाहिए। नंबर चार, दरवाजे पर भरा हुआ कलश बिल्कुल ही हमें रखना चाहिए या फिर दरवाजे पर भरा हुआ जो घड़ा होता है ये रखना चाहिए। क्यों रखना चाहिए? क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि महालक्ष्मी आपके घर में ये सब रखने के बाद बिना पूछे ही प्रवेश कर जाती हैं। दोस्तों जिस घर में ये चार नियम होते हैं माँ लक्ष्मी बिना पूछे उस घर में प्रवेश कर जाती हैं और माँ लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश कर जाए तो कभी भी अन्न धन की कमी नहीं होती। तो दोस्तों जिस तरीके से माँ लक्ष्मी का घर में प्रवेश करने के लिए ये चार नियम का पालन होता है, उसी प्रकार तरीके से जो है दरिद्रता देवी के कुछ नियम होते हैं। दोस्तों जिस घर में दीपक, कलश, साफ सफाई नहीं होता, जिस घर में लोग देर तक सोते हैं और जिस घर में रात का जूठन बर्तन रखा होता है, जिस घर में माता बहनें दिन में सोती हैं, उस घर में दरिद्रता का वास होता है। और जिस घर में लोग लड़ाई झगड़े करते हैं, जूठा पड़ा हुआ रहता है, मक्खी मच्छर झूम रहे होते हैं, गंदगी रहते हैं, साफ सफाई नहीं होते, वहां दरिद्रता आ जाती है। क्योंकि दरिद्रता को गंदगी पसंद है और माँ लक्ष्मी को पवित्रता। तो दोस्तों यह आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप अपने घर में दरिद्रता को बुलाना चाहते हैं या माँ लक्ष्मी को आप बुलाना चाहते हैं। अगर आप साफ सफाई और पवित्रता रखेंगे तो माँ लक्ष्मी का वास आपके घर में होगा। अगर आप गंदगी रखेंगे तो इससे आपके घर में दरिद्रता देवी का वास होगा। और दरिद्रता देवी जिस घर में वास कर जाए, मैं कई सारे वीडियो में बता चुका हूं, फिर उस घर में केवल दुख ही दुख रहते हैं, क्योंकि दरिद्रता देवी के साथ में दुख चलती है और माँ लक्ष्मी के पीछे पीछे सुख एवं संपत्ति चलती है। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है। और एक बात मैं आप सभी दर्शकों को बताना चाहूंगा कि घर के बाहर मिट्टी के बर्तन में पानी रखना शुरू कर दीजिए और घर के बाहर ही आपको रखना है। कहीं से आप घूम करके आ रहे हैं तो इस पानी के कुछ बूंद आपको छिड़क लेना है, स्वयं पर आपको छिड़कना है, कोई आपके साथ में तो उन पर छिड़क देना चाहिए। क्योंकि जब हम कुछ गंदगी इस गंदगी स्थानों से आते हैं तो बुरी शक्तियां या नुकसान देने वाली शक्तियां हमारे साथ में आ जाती हैं, लेकिन इनकी हमें भनक नहीं होता। आप पानी छिड़कते हैं तो ये सब जितने भी बुरी शक्तियां होती हैं वापस हो जाती हैं, घर में प्रवेश नहीं करती। इसके पीछे कारण भी है। पुराने के अनुसार नीच शक्ति को वरुण देव अपने एक बूंद, अपने जल का एक बूंद स्पर्श नहीं करने देते। और अगर गलती से पानी आप अपने ऊपर में छिड़क रहे हैं तो अगर जो नीच शक्ति है आपको छूने के प्रयास करेंगे, आपके घर में जाने की कोशिश करेंगे तो भस्म हो जाएंगे। क्योंकि जल को अमृत कहा जाता है और अमृत का अधिकार केवल सज्जनों को है, मानव को है, न कि मृत शक्तियों को, न कि नीच शक्तियों को। तो आशा करता हूं कि prachin gyan चैनल में बताएंगे छोटी सी जानकारी आपके जीवन में कल्याणकारी साबित जरूर होंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों यारों में आगे जरूर शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी यह जानकारी प्राप्त हो। आज की जानकारी पर समाप्त करता हूं दर्शकों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।